भारत और West Indies के बीच पहले वनडे मैच में भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 308 रन बनाए, लेकिन बेहतरीन शुरुआत के बावजूद टीम बाद में थोड़ी फंसी हुई नजर आई। टॉस हारकर पहले विकेट के लिए Shikhar Dhawan और शुभमन गिल ने 17.4 ओवर में बेहतरीन 119 रन की पार्टनरशिप की, लेकिन इसके बाद Shreyas Iyer को छोड़ बाकी कोई भी बल्लेबाज कुछ खास कमाल नहीं कर पाया। इस स्टोरी में हम बात करेंगे कप्तान Shikhar Dhawan की। Dhawan ने इस मैच में एक बार फिर बेहतरीन संतानवे रन की पारी खेली। ये पारी शानदार थी, लेकिन फिर भी वो शतक से चूक गए। शतक से चूकने पर Dhawan एक ऐसी अनचाही लिस्ट में शामिल हो गए हैं जिसमें Sachin Tendulkar जैसे ग्रेट्स भी हैं। वनडे क्रिकेट में nervous nineties का शिकार होते ही Dhawan के वनडे करियर में ये आठवां मौका रहा जब वो nervous nineties का शिकार बने हैं। उनसे आगे इस लिस्ट में Sachin Tendulkar हैं, Arvinda De Silva हैं, नेथन एस्टल हैं, Grant Flower हैं और जैक Kallis भी हैं। Sachin वनडे में सबसे अधिक 18 बार nervous nineties का शिकार हुए हैं। वहीं Arvinda De Silva, नेथन एस्टल और Grant Flower नौ बार इस तरीके से आउट होकर लौटे हैं। इनके अलावा जैक Kallis भी आठ बार इस तरीके से आउट हुए हैं। इस तरह से आउट होकर लौटने पर Shikhar Dhawan एक बार फिर अपने शतक से तो चूके ही, लेकिन आपको यह भी याद दिला दें कि उनका आखिरी शतक बहुत साल पहले आया था वनडे क्रिकेट में। 2019 क्रिकेट विश्व कप के बाद से Dhawan ने कभी भी वनडे क्रिकेट में शतक नहीं लगाया। आखिरी बार उनके बल्ले से जो शतक आया था वो 2019 में आया था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ओवल के मैदान पर, लेकिन उसके बाद वो चोटिल हो गए और विश्व कप से बाहर हो गए। लेकिन उसके बाद काफ़ी सारे वनडे खेले, लेकिन शतक बल्ले से नहीं निकल पा रहा। संतानवे रन आज संतानवे रन West Indies के खिलाफ पहले वनडे वाले मुकाबले में भी बनाए, लेकिन उसके बाद भी उनके बल्ले से शतक नहीं आ पाया। West Indies के खिलाफ मुकाबले में भारत ने पहली पारी में 308 रन बनाए। भारत के लिए इस मुकाबले में सबसे अधिक स्कोरर भी Shikhar Dhawan ही रहे। उन्होंने निन्यानवे गेंदों पर संतानवे रन की एक बेहतरीन पारी खेली। उनके अलावा ओपनर शुभमन गिल ने भी चौसठ रन बनाए। वहीं नंबर तीन पर आए Shreyas Iyer ने चौवन रन की अर्धशतकीय पारी खेली। निचले क्रम में दीपक हुडा ने 27 और अक्षर पटेल ने महज 21 रनों की पारियां खेली, जिसकी मदद से भारत जैसे तैसे 308 तक पहुंचा और West Indies के सामने 309 रन का लक्ष्य रखा। इस सीरीज में Shikhar Dhawan भारतीय टीम की कप्तानी भी कर रहे हैं, क्योंकि भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा को आराम दिया गया है। उनको ही नहीं, उनके अलावा Virat Kohli, ऋषभ पंत जैसे खिलाड़ी भी इस सीरीज में नहीं है। इस सीरीज के पहले दोनों वनडे में Shreyas Iyer टीम के उपकप्तान हैं। वहीं विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी संजू सैमसन के कंधों पर है। संजू सैमसन का बल्ला पहले वनडे में नहीं चला। हालांकि दीपक हुडा हो, सूर्यकुमार यादव हो या फिर अक्षर पटेल, किसी भी बल्लेबाज ने बहुत बड़ी पारी नहीं खेली। ये तो शुरुआत में Shikhar Dhawan, शुभमन गिल और Shreyas Iyer की पारियां थी कि भारत इस मुकाबले के अंदर 300 के स्कोर को पार कर पाया। सीरीज का दूसरा मुकाबला जो है वो 24 जुलाई रविवार को खेला जाएगा। अब देखना होगा भारतीय टीम इस सीरीज में कैसा प्रदर्शन करती है।
अगर आपको ऐसी और इंटरेस्टिंग स्टोरीज चाहिए तो हमारे चैनल Lallantop Sports को झट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहां पर आपको सिर्फ मैच की स्टोरीज ही नहीं, किस्से, कहानी, इंटरव्यूज और ढेर सारी चीज़ें मिलती हैं अदर स्पोर्ट्स की भी। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी हम आपको खेलों से जुड़े इंस्टेंट अपडेट्स देते हैं। कैमरे के पीछे हैं जतिन, मेरा नाम है विपिन। देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।